नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चार सिक्के और तीन नोट आप देख रहे हैं, इनके बारे में बात करने वाले हैं, इनकी कीमत बताने वाले हैं और आज इन्हें हैंड टू हैंड खरीदने वाले हैं। हाथों हाथ आपको पैसे देंगे, जितनी भी आपको यहाँ कीमत बताई जा रही है वो सारी कीमत आपको पहले ही आपके अकाउंट में भेज दी जाएगी। तो चलिए पहले इन नोट और सिक्कों के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आपको सारी जानकारी देते हैं कि किस तरह से बहुत ही आसानी से आज तक इतना सरल और इतना आसान तरीका आपने नहीं देखा होगा, इसलिए वीडियो को पूरा और ध्यानपूर्वक सुने। पहले हम बात करते हैं दस रुपये के ये सी रंगराजन के जो सिग्नेचर वाली जो ये गवर्नर जनरल की जो नोट है दस रुपये की, इसमें अगर सात सौ छियासी की सीरियल का कोई सा भी नोट यहाँ दिखाए गए जितने भी नोट है, ये अगर नॉर्मल सीरियल नंबर के हैं तब भी आप हमें बेच सकते हैं और सात सौ छियासी की सीरियल है तब आपको इसकी डबल रेट मिलने वाली है। तो ये नोट आप जो देख रहे हैं इसकी कीमत आपको जो मिलने वाली है वो दो लाख से लेके तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये तक मिल रही है। तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये अगर सात सौ छियासी की सीरियल होगी तब मिलेंगे, नहीं तो आप दो लाख रुपये में बेच सकते हैं। अगला नोट पाँच रुपये का आप देख सकते हैं, ट्रैक्टर वाला नोट है। इसके बारे में बहुत से वीडियो बन चुके हैं और बहुत से लोगों ने बात की है। अगर आपके पास में ये वाला नोट है तो इसके बदले में आपको पाँच लाख रुपए आज तक बताई जाती थी, लेकिन हम साढ़े छः लाख रुपए दे रहे हैं और अगर उसके अलावा ये सात सौ छियासी की सीरियल में है तो आठ लाख रुपए पूरे इस नोट के मिलने वाले हैं। अगला नोट आप देख सकते हैं दोस्तों, दो रुपये का बहुत ही रेयर नोट है, बहुत से कम लोगों के पास ये नोट मिलेगा और अगर ये नोट आपके पास है तो आप अभी हमारे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें बताइए, जहाँ से हम जल्दी से जल्दी आपसे कांटेक्ट करेंगे और ये नोट खरीद लेंगे और इसकी कीमत आपको देंगे पूरे छः लाख रुपए। दोस्तों, बहुत ही कम लोगों के पास, गिने चुने लोगों के पास ये नोट होंगे और बहुत ही कम मात्रा में पब्लिकली ये नोट है, इसलिए इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा है। दोस्तों, इंडियन जो न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी है उसके द्वारा ये लिस्ट जारी की गई है। इन नोट और सिक्कों की जितनी भी आपको बताई जा रही है वो कीमत दी जा रही है। अगला नोट देख सकते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के जो निर्माण वर्ष के उपलक्ष्य में जारी किया गया कोमेमोरेटिव कॉइन से ये दस रुपये या पाँच रुपये में हो सकता है। तो इस सिक्के की आपको जो कीमत मिलने वाली है वो तीन लाख रुपए कीमत कम से कम मिल सकती है और यूएनसी कंडीशन में है तो आप चार लाख रुपए तक भी कमा सकते हैं। अगला सिक्का आप देख सकते हैं दो रुपये का 2013 में डॉट मिंट मार्क। यहाँ पर ये बात ध्यान देने वाली है कि दो रुपये के सिक्के अलग अलग मिंट्स में जारी किए गए थे, अलग अलग मिंट में डाले गए थे। तो अगर डॉट मिंट मार्क का ये दो रुपये वाला सिक्का है तब इसकी कीमत एक लाख और अस्सी हज़ार रुपये आपको मिलने वाली है।
अगला सिक्का कोमेमोरेटिव कॉइन्स है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में निकाला गया और 1996 में ये सिक्का जारी किया गया था। अगर आपके पास भी ये सिक्का है तो इसके बदले में आपको पाँच लाख रुपए बड़े ही आसानी से मिलने वाले हैं। अगला सिक्का जो है दो रुपये का आज तक का जारी किया गया सबसे बड़ा और सबसे वजनी सिक्का है। अगर आपके पास में इस तरह का सिक्का है तो इसे बेचकर भी आप दो लाख से लेकर तीन लाख रुपए तक कमा सकते हैं। अगर यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का है तब तीन लाख रुपए मिलेंगे और थोड़ा बहुत पुराना या कहीं पर भी दबा हुआ या फिर कटा हुआ सिक्का है तब इसकी आपको कीमत दो लाख रुपए तक मिल सकती है। तो दोस्तों ये एग्जीबिशन कहाँ शुरू हुआ है, एग्जीबिशन में जाने की प्रोसेस क्या है, या आप घर बैठे ये नोट और सिक्के कोई सा भी एक सिक्का है तब भी आप कॉल करके अपने नोट और ये सिक्के जो है वो बता सकते हैं और उसकी कीमत पहले ही प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वो सारी जानकारी आपको दे देते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और आगे दिया हुआ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि फ्यूचर में जब कभी भी इस तरह की आपके फ़ायदे की कोई भी वीडियो आए तो आप उस वीडियो को देखकर जल्दी से अपने नोट और सिक्के बेच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे की जानकारी आपको विस्तार से दे देते हैं। दोस्तों वैसे तो साल भर में विभिन्न शहरों में करेंसी एग्जीबिशंस लगते रहते हैं, जहां पर आप अपने नोट और सिक्के बेच भी सकते हैं और कोई आप रेयर ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें खरीद भी सकते हैं। इस तरह के एग्जीबिशंस साल भर विभिन्न शहरों में लगते रहते हैं, लेकिन अभी साल स्टार्ट हुआ है, आप यहां पर देख सकते हैं 2022 शुरू हुआ है, तो यहां पर बहुत ऐसे करेंसी एग्जीबिशंस है जिनका आयोजन किया जा रहा है और बहुत से फॉरेन के जो बायर्स है वो भी यहाँ पर पहुँच रहे हैं और नोट और सिक्के कलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो बायर है दुबई से आए हैं और एक बायर इंग्लैंड से आए हैं। इनके साथ आप देख सकते हैं थाईलैंड से भी एक बायर आई है। तो इन्हें इन नोट और सिक्कों की बहुत ही सख्त ज़रूरत है, इसलिए इन्होंने अपने खुद के नंबर यहाँ आते ही जारी किए हैं कि जिन किसी के भी पास इस तरह के पुराने नोट और सिक्के हैं तो वो डायरेक्ट इनके नंबर पे कांटेक्ट करके इन्हें अपने नोट और सिक्के भेज सकते हैं और उनसे बात करके अपने नोट और सिक्कों की जो कीमत होती है उनके बारे में भी डिस्कशन कर सकती हैं। तो वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में अवेलेबल करवाई जाएगी, क्योंकि दोस्तों हमारे जितने भी श्रोतागण हैं वीडियो देखते हैं वो लोग बहुत से शिकायत करते हैं कि आज तक हमें इस तरह का रियल बायर नहीं मिले हैं या हमारे नोट और सिक्के नहीं बिके हैं, बहुत सारे वीडियो देखने के बाद भी। तो दोस्तों ये बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें कि जितने भी लोग जो वीडियो के नीचे आपसे कमेंट करते हैं और उसके बाद आप उनसे कांटेक्ट करते हैं और वो कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस की मांग करते हैं तो आप समझ जाइए कि वो एकदम फर्जी और फ्रॉड बायर है। उस तरह के लोग इन नोट और सिक्कों को नहीं खरीदते हैं। वो सिर्फ आपसे 500 या हज़ार बारह सौ जितने भी रुपए आप रजिस्ट्रेशन के लिए देंगे वो ऐंठने के लिए ही आपसे कांटेक्ट करते हैं। इसलिए इस तरह के लोगों से सावधान रहें और इन्हें कभी भी अपने नोट और सिक्के ना बेचें, क्योंकि दोस्तों पुराने नोट और सिक्के बेचने से संबंधित कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है और ना ही कोई शुल्क लिया जाता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि अपने पुराने नोट और सिक्के उन्हीं रजिस्टर्ड बायर्स को बेचें जो ना तो कोई रजिस्ट्रेशन करवाते हैं और ना ही एक रुपया भी फीस लेते हैं। सिर्फ उन्हीं लोगों को अपने नोट और सिक्के बेचें। और अगर कोई आपसे इस तरह से रजिस्ट्रेशन के नाम पर पैसे ले चुका है तो आप उसके खिलाफ शिकायत भी कर सकते हैं। अगली बात दोस्तों, आपको कमेंट में अपनी कोई भी पर्सनल जानकारी नहीं देनी है जिससे कि आप किसी ठगी का शिकार हो। आपको सिर्फ और सिर्फ आपके पास जितने भी नोट और सिक्के हैं वो बताना है। उसके अलावा आपको कोई कॉन्टैक्ट की जानकारी सिर्फ दे देनी है, या तो आप अपने व्हाट्सएप नंबर दे सकते हैं या अपना कोई ईमेल एड्रेस या आपका जो रेजिडेंशियल एड्रेस है वो भी लिख सकते हैं, जिससे कि अगर आपके पास ज़्यादा मात्रा में करेंसी है तो वहाँ पर आपके घर आकर ये जो है देख सकते हैं आप कॉइन कैबिनेट जो लंदन इंग्लैंड से ये बायर आए हैं, ये खुद आपके घर आकर भी इन्हें कलेक्ट कर सकते हैं। ये अभी इंडिया में आ चुके हैं। इन्होंने दिल्ली में, इंदौर में और मुंबई में अभी जो इसी महीने में ये एग्जीबिशंस लगवाने वाले हैं जो चार-चार दिन तक चलने वाले हैं। सबसे पहले ये दिल्ली में एग्जीबिशंस लगाएंगे जो एग्जीबिशन पूरे चार दिन चलने वाला है, जो कि मकर संक्रांति यानी कि चौदह जनवरी से शुरू होगा और अठारह जनवरी लास्ट दिन है। तो इसलिए आप जल्दी से जल्दी दिल्ली में इसका एड्रेस अभी हम आपको दे देंगे। उसके अलावा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक छोटी सी लिंक दी हुई है, उस पर जाकर आप इन सारे जितने भी एग्जीबिशंस लग रहे हैं उनकी ऑफिशियल जितनी भी जानकारी है वो वहाँ से देख सकते हैं। इन बायर से आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं और इनसे बात भी कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हैं तो इनके साथ में इंडियन बायर्स भी हैं जो आपसे बात करेंगे, आपके नोट और सिक्कों के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसके बाद आपके नोट और सिक्के ये खरीद लेंगे। अगर आप दिल्ली वाले एग्जीबिशन में नहीं जा सकते हैं तो उन्नीस तारीख से इंदौर में एग्जीबिशन लग रहा है जो कि तेईस तारीख तक चलेगा। अगर आप उस इंदौर वाले में भी नहीं जा सकते हैं तो पच्चीस तारीख से ये फिर मुंबई में एग्जीबिशन लगा रहे हैं। अभी जनवरी में ये तीन ही एग्जीबिशन लगने वाले हैं। उसके अलावा आगे फेब यानी फरवरी में आप तीन चार और एग्जीबिशन लगने वाले हैं, उसकी भी जानकारी हम हमारे अगले वीडियो में दे देंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा और इसी तरह की जेन्युइन और ऑफिशियल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए, जहां पर जितने भी करेंसी एग्जीबिशंस और भारत में जो ऑफिशियल जो भी म्यूजियम है करेंसी के, उनके बारे में भी आपको जानकारी दे देंगे, जिससे कि आप अपने नोट और सिक्के जल्दी से बेच सकें।
और इस तरह के फर्जी बायर से बचकर रहें जो कि आपसे रजिस्ट्रेशन के नाम पर पैसे मांगते हैं। दूसरी बात दोस्तों, हमारे वीडियो में हम किसी भी तरह की कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करवाते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो भी एप्लीकेशन होती है वो सिर्फ और सिर्फ रेफर एंड अर्न के लिए आपको डाउनलोड करवाई जाती है। पुराने नोट और सिक्के बेचने से संबंधित कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं होती है, इसलिए उस तरह के वीडियो से आप सावधान रहें, क्योंकि जो भी लोग रेफर एंड अर्न की एप्लीकेशन डाउनलोड करवाते हैं वो खुद फर्जी होते हैं, उन्हें भी नहीं मालूम होता है कि पुराने नोट और सिक्के किस तरह से बेचे और ख़रीदे जाते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाते हैं उस पर व्यूज़ के लिए, और दूसरी बात वो आपसे वो एप्लीकेशन डाउनलोड करवाने के लिए ही इस तरह के वीडियो बनाते हैं। इसलिए इस तरह के लोगों से हमेशा सावधान रहें और सतर्क रहें। हम चाहते हैं कि आपके नोट और सिक्के जल्दी से जल्दी बिकें, उसके लिए आपको तरीका बता दिया है। आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर एक लिंक दिया हुआ है जिससे आप जल्दी से जल्दी इन सभी बायर से कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें उस लिस्ट में बहुत से फॉरेनर के बायर्स भी हैं और उसके साथ ही इंडियन बायर्स भी हैं जो आपसे रूबरू होकर आपके नोट और सिक्के खरीद लेंगे। उसके अलावा जयपुर में भी कॉइन एग्जीबिशन लगने वाला है, जिसकी जानकारी भी हम हमारे अगले वीडियो में आपको दे देंगे। Thank you, जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।